नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अब हम रिव्यू करेंगे नेटफ्लिक्स में रिलीज़ हुई एक नई बॉलीवुड मूवी जिसका नाम है धमाका और जिसमें मुख्य किरदार जो है प्ले कर रहे हैं kartickaaryan. देखिए, राम माधवानी का फिल्म है जो इससे पहले नीरजा जैसी फिल्म जो है बना चुकी है। तो काफ़ी एक्सपेक्टेशन इस मूवी से आ, हमें था क्योंकि ये एक कमबैक हो सकता है आ, हमारे kartickaaryan के लिए, जिसका करियर थोड़ा बहुत जो है आ, आप बोल सकते हो कि थोड़ा डाउन की तरफ जा रहा है। क्या ये फिल्म kartickaaryan को उसका वो डिजायर जगह दिला सकती है? क्या राम माधवानी ने और एक मास्टरपीस क्रिएट किया है? ये सब क्वेश्चन का आंसर आपको इस वीडियो के अंदर में मिलेंगे। तो कृपया वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए और अगर पसंद आता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, ये बेसिकली एक ओरिजिनल फॉर्मेट जो फॉरेन लैंग्वेज फिल्म है उससे इंस्पायर्ड है और उसी का एडेप्टेशन है हिंदी में, जहां पे दिखाया जाता है कि मीडिया अंडर दी रेडार। देखिए, बेसिकली मीडिया जो है वो हर एक को अपने रेडार में लेती है, हर एक को एक्सपोज करती है, हर सच्ची घटना और झूठी घटनाओं को न्यूज़ बोल के हमारे सामने प्रस्तुत करती है। क्या मीडिया न्यूज़ जो प्रोड्यूस करती है, क्या हर कुछ सच होता है उसके अंदर में? क्या सच को तोड़ मरोड़ के उसको झूठा साबित किया जाता है या फिर झूठ को तोड़ मरोड़ के उसको सच बोल के रिप्रेजेंट किया जाता है? ये सबसे बड़ा क्वेश्चन आज मीडिया के सामने जो है उसी को इस फिल्म जो है बहुत ही अच्छा तरीके से रिप्रेजेंट किया है। बेसिकली अर्जुन माथुर एक बहुत ही फेमस एक जर्नलिस्ट है जो प्राइम टाइम वीडियो में आते हैं, प्राइम टाइम न्यूज़ में आते हैं और सबसे मतलब बड़ा जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो उसको कवर करते हैं। लेकिन कुछ कारण के चलते उनका डिमोशन होके अब वो रेडियो जॉकी बन चुके हैं। लेकिन अचानक से एक दिन सुबह उनके पास उनके मोबाइल में एक कॉल आता है, आई एम सॉरी, उनका रेडियो स्टेशन में एक कॉल आता है और बताया जाता है कि एक टेररिस्ट जो बोलता है कि मैं अपना जो सी लिंक जो ब्रिज बना हुआ है मुंबई में तो उसको उड़ाने वाला हूँ। तो पहले तो खबर को कोई बिलीव करने के लिए राजी नहीं था, लेकिन अर्जुन माथुर जैसे ऐसे आ, मतलब आ, बोल सकते हैं बहुत ही चालाक एक जर्नलिस्ट वो उसको पकड़ लेता है और पकड़ के उसको ही प्राइम टाइम न्यूज़ बना देता है और उसको उसके माध्यम से अपना प्राइम टाइम का जो स्लॉट है उसमें भी वापस आना है। बेसिकली कहानी यही दिखाया गया है। अब बात करते हैं इसकी पॉजिटिव की। देखिए, मीडिया हाउसेस में कैसे काम होता है और कैसे मीडिया हाउस में न्यूज़ बनाई जाती है और कैसे उसको बेचा जाता है, वो बहुत डिटेल के साथ इसके अंदर में दिखाई गई है। मुझे एक फिल्म याद आ रहा था, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी, जहाँ पे न्यूज़ कैसे बनते हैं, उसमें एक छोटा सा मतलब बोल सकते हो अजीज मिर्जा की फिल्म थी, थोड़ा कॉमेडी एंगल से दिखाया गया था, लेकिन यहाँ पे जो दिखाया गया है वो हार्ड कोर रियलिटी है, कैसे एंकर अपने इमोशंस को छुपा के न्यूज़ भेजने में लगे रहते हैं। तो यहाँ पे कहा जाता है कि मीडिया जो है वो यहाँ पे रेडार में आ चुका है और मीडिया को पूरा तरीके से एक्सपोज की गई है इस फिल्म के अंदर में। फिल्म का और एक दूसरा चीज़ जो मैं कहूँगा बहुत ही बड़ा पॉजिटिव वो है realistic acting by every actor and actor. So kartickaaryan, देखिए उनका जो है आ, कुछ फिल्में कुछ ही दिनों से उनका चल रहा था पति पत्नी, वो ये सारी जो फिल्में जो आ रही थी, तो उनका जो एक्टिंग का स्किल है वो उभर के इसके अंदर में नहीं आ रहा था। तो इस फिल्म से काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें थी और सच बोलिए तो kartickaaryan इस रोल में सौ टका खरा उतरते हैं, बिकॉज उन्होंने कमाल का एक्टिंग किया है। एक news journalist at the same time husband, at the same time सबके अंदर में जो अच्छाई छुपी हुई रहती है वो चीज़ सब कुछ एक साथ उनको बाहर लाना था और उन्होंने माइंड ब्लोइंग काम किया है। मृणाल ठाकुर यहाँ पे बेसिकली गेस्ट अपीयरेंस के तरह से वो आप उसको देख सकते हो, तो उन्होंने भी काफ़ी अच्छा काम किया है एज ए रिपोर्टर। और यहाँ पे आप अमृता सुभाष को देखेंगे जो एक मीडिया हाउस के डायरेक्टर या फिर बड़े ओहदे पे बैठी हुई एक औरत है जो पूरा सिस्टम को चलाती है, तो उनका भी कैरेक्टर जो है यहाँ पे काफ़ी बढ़िया और बहुत बढ़िया उन्होंने एक्टिंग भी की है। इस फिल्म का और एक चीज़ मैं कहूँगा कि इसका बैकग्राउंड स्कोर जो है वो काफ़ी बढ़िया है। कुछ कुछ टेंस मोमेंट में सिर्फ जो ईयर पीस ख़राब हो जाने के बाद जो एक ब्लैंक म्यूजिक होता है उसको रखा गया है, तो बहुत इसमें काम किया गया है। तो मीडिया हाउसेज में कैसे नॉइज़ होते हैं, कैसे न्यूज़ को चलाया जाता है, वो सारी चीज़ को बहुत बाखूबी से इसके अंदर में दिखाया गया है। फिल्म की मैं और एक जो अच्छी पॉइंट मैं बोलना चाहूँगा कि फिल्म का पेस कमाल की है। पूरा जो आपका जो एक घंटा पैंतालीस मिनट का जो फिल्म है वो फिल्म फुल, अ, पेस्ड है। वहाँ पे कहीं पे भी जाके आपको लगेगा नहीं कि थोड़ा स्लैक चल रहा है, थोड़ा बोरिंग सा टाइम चल रहा है, ऐसा कुछ नहीं होगा। पूरा फिल्म जो है वो नेगोशिएशन के ऊपर डिपेंड किया हुआ है और पूरा कन्वर्सेशन वगैरह जो भी होता है वो नेगोशिएशन के ऊपर होता है। तो बहुत ही अच्छा तरीके से दिखाया गया है। कुछ हद तक मुझे वेडनेसडे जैसी एक फीलिंग आ रही थी जहाँ पे एक टेररिस्ट, एक आम इंसान टेररिस्ट बन जाता है और वो एक मीडिया के साथ, यहाँ पे आप बोल सकते हैं नेगोशिएट पुलिस के साथ कर रहा था। तो यहाँ पे वही रोल जो है वो मीडिया अदा करती है। लेकिन फिल्म के अंदर में और एक चीज़ भी मैं कहूँगा कि हर पत्रकार या हर न्यूज़ चैनल ख़राब नहीं होता है, हर कोई झूठ नहीं बोलता है, हर कोई न्यूज़ को बेचता नहीं है। लेकिन यहाँ पे एज ए होल एक पूरा जो मीडिया कम्युनिटी है उसको एकदम गलत तरीके से, नेगेटिव तरीके से दिखाया गया है। हर चैनल अपना प्रोडक्ट जो है वो सेल करने में लगे हुए हैं, अपना खबर जो है उसको बेचने में लगे हुए हैं और सच झूठ का कोई भी खुलासा ना करते हुए सिर्फ ब्रेकिंग न्यूज़ पे ब्रेकिंग न्यूज़ ही जो है वही फाड़ रहे हैं। तो ये मुझे थोड़ा सा अजीब लगा। दूसरा जो है गवर्नमेंट का जो अप्रोच है, एक सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स आते हैं और वो जैसे बात करते हैं एक टेररिस्ट के साथ जहाँ पे दस लोगों का जान फंसा हुआ है, वो भी काफ़ी इरेस्पॉन्सिबल से अप्रोच उनका लगता है। तो ये थोड़ा ड्रामा क्रिएट करने के लिए है, लेकिन इसका जो छवि है ना, मतलब जो मीडिया का या फिर गवर्नमेंट का, वो थोड़ा मुझे लगता है कि उसमें थोड़ा डिप्राइव किया जाता है, तो वो मुझे थोड़ा ठीक नहीं लगा। Otherwise the movie is very entertaining, very आप बोल सकते हो कि very touchy and at the same time बहुत एंगेजिंग कंटेंट है। और kartickaaryan माइंड ब्लोइंग। तो दोस्तों यही था मेरा बेसिकली धमाका का रिव्यू। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो इसको ज़रूर देखिए और ये आपके परिवार के साथ बैठ के आप इसको एंजॉय कर सकते हो। कोई भी फाउल लैंग्वेज या फिर कोई गलत सीन इसके अंदर में एडल्ट सीन्स नहीं है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा।
और मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।